तो यह हमारी प्लेट और इसे मेजर करने के लिए हमें चाहिए कैलपर, वरियर, और शिंपल एम टेप तो थिकनेस मेजर करने के लिए हमारे साथ है मैदा सिल से लखन लहरी परिया और यह हमें सिखाएंगे कि प्लेट की थिकनेस कैसे लिए जाती है मैं प्लेट की मोटाइन आपने के लिए कि इसको क्लिपर को आइशता है इस तर थोड़ा टाइट करेंगे के पर इतना टाइट हो कि हलका टाइट और मेडियम तरीके से होना चाहिए ज्यादा टाइट नहों ज्यादा लूज भी नहों अब मैं आपको दिखा रहा हम कि प्लेट की मोटाई कितनी है फर्स्ट एन लाइस पॉइंट काउंट कीजिए 16 अमका प्लेट है यह यह वर्णियर अब मैं आपको इस से प्लेट की तरह नापी जाती है वह पता हमगा तो देखिए इस तरह से अपना वर्णियर लगाते हैं प्लेट में और दोनों सीरा प्लेट में टच होने के बाद इसको इसको को टाइट किया जाते हैं ताकि यह इदर उदर हीलेना फिर इसको आइस्ता आइस्ता करके निकालते हैं तो आप हम प्लेट की मोटाई चेक करेंगे वर्णियर के लिपर में अभी हम थिटनेस नापे हैं तो यह जीरो जीरो तो जीरो कांट करेंगे जीरो तू टेन टेन अमेम एंड प्लस वान टू तू त्री फोर फाइव सिक्स टेन प्लस शिक्स फिस्टीन अमेम लेकिन यहां तो मुझे दो जीरो दिख रहा है तो कौन से जीरो से देखेंगे यह फर्स्ट जीरो से लेके एंड लास्ट सेकन्ड जीरो पॉइंट जिस पॉइंट में आगा वह उत्ते हैं वह प्लेट हो तो देखा आपने इतना आसान है इसकी थिक्नेस नापना अब मैं आपको ठीकनेस टेस करना सिखाऊंगी फिल्ग में तो अब मैं आ गई हूँ फिल्ग में और अब मैं आपको तिखाऊंगी की MS प्रेड की थिक्नेस कैसे ना-पी जातिए तो यह है कैलिपर और यह हमारी MS प्रेड आएम चलिए मैं आपको सिखाती हूं पीस से कैसे हापा ज तो यह है कैलिपर जिसका हमने थीकनेस देखा था अब हम इसे टेप में नाप कर देखेंगे हमें एक याड रखना है कि यह पूरा पॉइंट पे होना चाहिए तो देखिए यह है 16 mm तो यह है वर्नियर अब इसमें हम देखेंगे कि हमारी प्लेट की ठीकनेस कितनी थी ध्याद रहे इस जीरो के बाद सब देखना है 10 15 mm और एक बात मेता स्टिल्स में हमें 8 mm से 140 mm तख की प्लेटे मिल सकते हैं थांक्स पर वाचिन आप वीडियो इस इस अंजली साइन आप फॉम मेता स्टिल्स प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब चैनल कि प्लाएब चाई आप यूज्स इस उस कि प्लाएब चास कि प्लाएब चास कि आप लाई टौब चि